Hello friends, asset builder YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। जोमेटो का आईपीओ आ रहा है तो आज हम इसकी डिटेल देखते हैं। तो सबसे पहले अगर हम इंपॉर्टेंट डेट्स की बात करें तो जोमेटो का आईपीओ फोर्टीन ऑफ जुलाई को ओपन हो रहा है और 16 जुलाई तक आप एप्लीकेशन कर सकते हैं। आपको अलॉटमेंट 22 तारीख तक कंफर्म हो जाएगा और आपका रिफंड अगर नहीं लगता है तो 23 जुलाई के दिन आ जाएगा और आपके अकाउंट में 26 जुलाई के दिन शेयर डीमेट अकाउंट में आ जाएंगे और 27 जुलाई से ये आईपीओ लिस्ट होगा। तो 10 बजे से आप इसमें ट्रेडिंग चालू कर सकते हैं ऑन 27 जुलाई। अब इसकी इश्यू साइज की बात करें तो बुक बिल्डिंग इश्यू है और ये आईपीओ का जो प्राइस है वो 72 से लेकर 76 डिसाइड किया गया है, तो आपको कट ऑफ प्राइस पे ही अप्लाई करना है। और इसका जो मार्केट लोट है वो 195 शेयर का है और बीएसई पे लिस्टिंग हो रहा है। और जो इश्यू साइज है वो 123 करोड़ का है, मतलब कि टोटल इतने इक्विटी शेयर मार्केट के अंदर आएंगे। और इसका जो प्राइस है वो 9,375 करोड़ का है, जिसके अंदर जो 375 करोड़ है वो इन्फोसिस कंपनी अपना स्टेक पब्लिक को बेच रही है और बाकी का जो 9,000 करोड़ रुपीस है और कंपनी 9,000 करोड़ का यूटिलाइजेशन अपने ग्रोथ के लिए करेंगे। और यहाँ पे रिटेल के लिए मैक्सिमम 13 लोट आप अप्लाई कर सकते हैं, जिसके लिए आपका टोटल शेयर हो गए 2535। तो यहाँ पे सीधा लॉजिक है कि आप 2 लाख से नीचे का एप्लीकेशन कर सकते हैं, अदरवाइज आप एच एन आई कैटेगरी में आ जाएंगे। अगर इसके फाइनेंशियल देखें तो कंपनी यहाँ पे कंटिन्यूसली लॉस में ऑपरेट हो रही है। अगर आपको इसके फाइनेंशियल डिटेल में देखने हैं तो मैंने एक अलग से वीडियो बनाया है जहाँ पे मैंने पूरा इसका बिजनेस मॉडल, फाइनेंशियल और कौन-कौन से इसके ऊपर रिस्क है वो सारा चीज कवर किया है, तो आप जाके देख सकते हैं। अब ज्यादातर लोग आईपीओ में सिर्फ listing gain के लिए अप्लाई करते हैं, तो जो listing gain है वो डिपेंड करता है ग्रे मार्केट प्राइस पे। अब यहाँ पे कोई गारंटी नहीं होती, लेकिन जनरली ऐसा होता है कि जिसका ग्रे मार्केट प्रीमियम चल रहा होता है उतना तो आपको listing gain मिल ही जाता है। तो अगर हम ग्रे मार्केट प्रीमियम की बात करें तो 4 जुलाई को 10 रुपये चल रहा था, जो धीरे धीरे बढ़ के 17 हो गया 6 जुलाई को, और बाद में अभी 9 जुलाई की बात करें तो 13 रुपये के आसपास चल रहा है। तो यहाँ पे एक्सपेक्टेड है कि आपको 15 रुपये के आसपास का प्रीमियम मिल सकता है। तो अगर आप परसेंटेज वाइज इसको गिनने जाएंगे तो लगभग 20% का गेन होगा। जोमेटो ने जब अपना ड्राफ्ट फाइल किया था तब मैंने एक वीडियो बनाया था, इसके ऊपर डिटेल में रिव्यू किया था कि कंपनी का बिजनेस मॉडल क्या है, और वो वीडियो में मैंने प्राइस भी कैलकुलेट किया था कि जो लास्ट इसके अंदर फंडिंग आया है वो 40,500 रुपीज के हिसाब से जो फंडिंग है वो आया था। तो कंपनी का जो वैल्यूएशन है वो 40,000 के आसपास निकल रहा था और उसके हिसाब से इसका प्राइस बैठ रहा था 50 रुपीज। और आज की डेट में अगर हम देखें तो इसका जो प्राइस आया है वो 76 आया, मतलब कि जो लास्ट इन्वेस्टर थे उसको लगभग 50% का गेन यहाँ पे सीधे सीधा मिल रहा है। तो यहाँ पे जो वैल्यूएशन अभी नजर आ रहा है वो एक फेयर वैल्यूएशन तो नहीं बोल सकते, लेकिन एक ठीक ठाक वैल्यूएशन है। तो यहाँ पे अगर हम गेन के चांसेस देखें तो सीधे सीधे 15 रुपए के आसपास गेन के चांसेस बन रहे हैं। अब ये जो है वो मेरा पूरे का पूरा एजम्पशन है, यहाँ पे कोई गारंटी नहीं होती कि इतना मिलेगा, ये सारी चीज़ मार्केट के ऊपर डिपेंड करती है। अगर मार्केट में पैनिक सिचुएशन रहता है तो शायद नेगेटिव में भी खुले। और किसी भी आईपीओ के अंदर अप्लाई करने के लिए आपको डीमेट अकाउंट की जरूरत होती है। तो अगर आपको डीमेट अकाउंट Zerodha के अंदर ओपन करवाना है तो नीचे मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, वहां पे जाके आप अपना Zerodha का अकाउंट ओपन कर सकते हैं। तो आशा करता हूँ कि शॉर्ट वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए। ये वीडियो को एंड तक देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद।